हम सभी जब भी रात के बीच उठते हैं तो सहज रूप से अपने smartphone के पास पहुंच जाते हैं। हम अपने दिमाग को यह समझाते हैं कि हमें केवल समय देखना है, लेकिन जैसे ही हमारे हाथ smartphone आता है हमें अपने Instagram notifications, अपना मेल, फेसबुक लाइक चेक करने का मन करने लगता है। यह स्वाभाविक है, लेकिन केवल smartphone एडिक्ट्स के लिए, एवं इसे स्वीकारना काफी शर्मनाक भी है। आप में से काफी लोग इस वीडियो को अपने smartphone पर देख रहे होंगे, तो मेरे ख्याल से आपको तो पता ही होगा आप अपने फोन के साथ कितने घंटे बिताते हैं। शायद आप ना बता पाए तो चलिए मैं ही बता देता हूँ। भारत में लगभग 63% लोग smartphone के एडिक्ट्स हैं, जिसमें से वह अपने फोन के साथ 6 से 7 घंटे बिताते हैं, जबकि 23% लोग 9 घंटे तक लॉगिन रहते हैं और बाकी बचे 14% लोग अपने फोन को केवल बात करने के लिए उपयोग करते हैं। हम इसके डिटेल्स में नहीं जाएंगे। तो smartphone इतने एडिक्टिव क्यों होते हैं? smartphone शायद आपके दिमाग को ना पढ़ पाए, लेकिन ये आपके बिहेवियर को काफी बारीकी से प्रेडिक्ट कर सकता है। smartphone एक स्लॉट मशीन की तरह होती है। जब भी आप इसका इस्तेमाल करते हैं यह आपको कोई इनाम देती है। ठहरिए, मैं यहाँ पैसों की बात नहीं कर रहा। वह इनाम आपके फोटोज पर लाइक, एक मेल या फिर आपके किसी चाहने वाले से एक मैसेज के रूप में मिल सकती है। एवं ऐसे ही छोटे छोटे टेक्स्ट मैसेजेस एवं लाइक से हमारा दिमाग dopamine रिलीज करता है। हमारे दिमाग में मौजूद dopamine हमें अच्छा महसूस करवाता है। जब ये केमिकल रिलीज होता है तो हमें इतना अच्छा लगता है कि हम इसका और आनंद लेना चाहते हैं। इसीलिए बस एक मैसेज के रिप्लाई देने के चक्कर में हम 15 से 20 मिनट्स केवल मीम्स देखने में बिता देते हैं। ये तो बातें थी कुछ फोन एडिक्ट्स के बारे में। अगर आपके अलावा आप किसी और के बारे में पता लगाना चाहते हैं कि वो फोन एडिक्ट है या नहीं, तो हमने कुछ सिम्टम डिस्कस किया है। बढ़ी हुई सहनशीलता, आपको ज्यादा समय चाहिए अपने smartphone के लिए। आप हमेशा अपने टेक्नोलॉजी को अपडेट करते रहते हैं। आपने अपने कई दोस्तों को देखा होगा जो हर समय नए स्मार्टफोन्स एवं टेक्नोलॉजी खरीदना पसंद करते हैं। जब आप अपने smartphone से दूर रहते हैं तो आप बीमार या चिंतित महसूस करते हैं। मन की स्थिति को बदलने के लिए आप अपना smartphone का उपयोग करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जब आप उदास या चिंतित रहते हो तो आप अपने किसी दोस्त को टेक्स्ट मैसेज करना पसंद करते हो या फिर आप कोई गेम खेलना पसंद करते हैं। ओ गेम से याद आया पबजी, ये तो अलग ही चर्चा का विषय है, लेकिन इसमें भी वही केमिकल रिलीज होती है जो फोन एडिक्ट्स के समय रिलीज होती है, dopamine. और सबसे अहम बात, phone addiction दूर कैसे करें? अगर आप अपने फोन को कम से कम इस्तेमाल करना चाहते हैं तो घबराइए नहीं, इसके लिए भी कई ऐप्स हैं। For example break free app, यह आपके फोन को मॉनिटर करता है, जो बताता है कि आपने कितने बार अपने फोन को अनलॉक किया या फिर आपने कितने मिनट्स, ओह माफ कीजिएगा, कितने घंटे अपने फोन पर बिताए। सोते वक्त अपने फोन को अपने पास ना रखें। इसके कई कारण हैं। पहला, ये रात के समय अधिक रेडिएशन छोड़ता है और दूसरा, मैंने वीडियो की शुरुआत ही उससे की थी। अगर आप अपने smartphone को अलार्म क्लॉक की तरह इस्तेमाल करते हैं तो मेरी राय आपको यही होगी कि आप एक नया अलार्म क्लॉक ले लें और सोते समय अपने फोन को दूर, काफी दूर रखें।
अपना शेड्यूल बनाएं, आप अपना आत्मविश्वास बढ़ाएं और एक दिन के लिए बिना smartphone के रहने की कोशिश करें। अगर आप इतना नहीं कर सकते तो आप अपने दोस्तों के घर जाते वक्त smartphone को ना ले जाएं या फिर काम के वक्त अपने फोन को 2 से 3 घंटों के लिए स्विच ऑफ कर दें। अपने फोन को कहीं रख दें और अपने पार्टनर या फिर अपने बच्चों के साथ वक्त बिताएं। आप इनमें से बताए गए किसी भी प्रक्रिया को करते हैं तो आपको अंतर जरूर नजर आएगा। आशा करता हूं कि आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया। अगर आप भारतीय महिला वैज्ञानिकों के बारे में जानना चाहते हैं जिन्होंने chandrayaan 2 मिशन को सफल बनाने में अहम भूमिका निभाई है तो लेफ्ट वाले वीडियो पर क्लिक करें। अगर आप जानना चाहते हैं कि हमें भूत प्रेत आखिर दिखाई ही क्यों देते हैं तो राइट वाले वीडियो पर क्लिक करें। चैनल को सब्सक्राइब एवं लाइक करें, नोटिफिकेशन बेल दबा दें ताकि आप चैनल से जुड़े कोई भी notification मिस ना करें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।